लेकिन ये लोग गरीब के कल्यान को भी राजनितिक नफा नुक्सान से ही तोलते रहें। साथियों, जब गठ बंदन सत्ता की मजबुरी का हो, जब गठ बंदन ब्रस्टाचार की नियत से हो, जब गठ बंदन परिवारवाद की नीति पराधारित हो, जब गठ बंदन जातिवाद और छेत्रवाद को ध्यान मरक्कर किया गया हो, तो वो गठ बंदन देश का बहुत नुक्षान करता है। अपने दस साल खीच पाई। लेकिन देश को क्या मिला। प्राइम मिनिस्टियर के उपर भी एक आला कमान। पॉलिसी पैरालिसीस, निर्ने लेने में अक्षमता, भांती भांती के पावर सेंटर्स, अव्यवस्ता और अविश्वास, खीचतान और करप्षम, लाखों करोडों के गोटाले। आपको याद होगा, जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उठते थे, तो गटवंदर की मजबूरिया गिनाई जाती थी। बहाना ये की, गटवंदन के कारण, क्रेडिट लेने के लिए तो हर कोई आगे आता था, लेकिन जैसे ही कुछ गडवर होती थी, तुरंत अपने सयोगियों पर दोश मण दिया जाता था। हम सवभाग्य शाली हैं कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है, अलग है। हमारे लिए गटवंदन मजबूरी का नहीं, बलकि मजबूती का माध्यम है। NDA कोईलेशन कंपलसंस का नहीं, बलकि कोईलेशन कांट्रिबुशंस का प्रती है। क्रेडिट भी सबका है, दाहित्व भी सबका है। NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है। हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं। आपने देखा है, 2014 हो या फिर 2019 भाजपा को भहुबत से अधिक सिटे मिली। लेकिन सरकार NDA की ही रही, NDA की भागिदारी बनी रही। साथियों, NDA के गटन से लेकर ही हमारा संकल्प समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचने का रहा है। जो वंचित है, जो शोशित है, उसको ससक्त करना हमारी प्रात्वित्ता है। आज देश की जनता देख रही है कि NDA में कौन-कौन से दल है, NDA में जितने भी दल है, वे समाज के ऐसे वरगों के बीच काम करते हैं, जो वंचित रहे हैं, शोशित रहे हैं। हमारे समू में गाउं, किसान, दलीत, पिछडे, आधिवाशों के बीच काम करने वाले ये सारे नेता यहां है। NDA में जो दल है, वो ऐसे छेत्रों में काम करते हैं, जिनकी पहले दिल्नी में सुनवाई तक नहीं होती थी। NDA एक प्रकार से छेत्रिया आकांशाओं का बहुत ही खुपसरत इंद्र धनूश है। NDA देश के लिए, देश के लोगों के लिए समर्पीत है। NDA की विचारधारा है, नेशन फर्स्स, शिकुरिटी अब नेशन फर्स्स। NDA की विचारधारा है, प्रोग्रेस फर्स्स। NDA की विचारधारा है, एमपावर्मेट अब पीपल फर्स्स। साथियों आपको याद होगा, NDA की बैटक में हमने संक्रप लिया था, कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे। इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोड गरीबों को ससक्त करने पर रहा। हमने स्रम योगी को सनमान दिया, डिगनीटी और लेबर पर बन दिया, हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया, हमने गरीब को ये विश्वात दिया गिए आपके हर प्रयास के पीछे, NDA सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है। जैसे किसान को अगर सही बीच और खाथ पानी मिल जाएं, तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है। वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की। इसका परिर्णम क्या आया। अभी नीती आयोक की सबसे ताजा स्टड़ी आई है। आप में से को जमित्रों ने उसका उलेग भी किया। इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पांच वर्सों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए है। इसके पूरवा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया कि कैसे बहुत कम समय में ही 44-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है। आएम एप के मुताबिक एक्स्ट्रीम पावर्टी